वेट करते हैं दो तीन minute.
शुरू हुआ कोई।
Hello everyone, yes welcome to all of you. Hello बेटा, स्टार्ट करते हैं बेटा आज की ग्रामर की class.
किसी ने ज्वाइन नहीं करी।
Hello Rinki, Rishika, Ranchi, yes I can read your message. Yes, अभी क्लास के स्टार्टिंग में आप लोग मैसेज कर लीजिए, जो भी बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं, उसके बाद फिर टॉपिक स्टार्ट करेंगे। Okay, yes, I am Tripti, नमस्ते मैम, नमस्ते। दीपक सिंह नमस्ते। I am Kanika, okay hello Kanika, welcome to all of you students. बेटा अभी थोड़ी देर वेट करते हैं। Hello I am Kajal, okay yes, मेरी आवाज़ आपको सुनाई दे रही है बच्चों? मेरी आवाज़ आपको सुनाई दे रही है? Yes ma'am, yes ma'am, okay okay. अच्छा बच्चों, फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, ठीक है? तो जैसा आप सभी को पता है कि हम इवनिंग में जो क्लासेस होती हैं live, hi ma'am I am Mahak, okay बेटा welcome to all of you. आप सभी जानते हैं बेटा इवनिंग क्लास जो लाइव होगी उसमें हम ग्रामर के टॉपिक पढ़ेंगे, ठीक है? तो देखिए हमारे जो ग्रामर के टॉपिक है उसमें हम सभी टॉपिक कवर करेंगे, noun, pronoun, adjective, adverb, okay. तो स्टार्ट करते हैं। उस दिन जो हमारी लाइव क्लास हुई थी उसमें हमने सिंगुलर टू प्लूरल कैसे कन्वर्ट करते हैं, सिंगुलर से प्लूरल में कैसे चेंज करते हैं, उसके कुछ रूल्स पढ़े थे, ठीक है? तो एक बार फिर से उसका रिवीजन करते हुए आज एक्सरसाइज भी करते हैं, ठीक है? तो सभी बच्चों को मेरी आवाज़ सुनाई दे रही है? Hello ma'am, I am Anida, नमस्ते मैम, नमस्ते बेटा, नमस्ते सभी को, नमस्ते, welcome to all of you.
Sushil Sood, I am Tania, okay okay okay. चलो बेटा फिर स्टार्ट करते हैं, ठीक है। बाकी बच्चे ऐड होते रहेंगे, ज्वाइन करते रहेंगे क्लासेस। तो उस दिन हमने जो लाइव क्लास हुई थी बेटा, आप सभी को पता है सैटरडे और संडे आपकी लाइव क्लास होती है, इसमें ग्रामर के टॉपिक कवर कराए जाते हैं। तो उसमें हमने सिंगुलर से प्लूरल किस तरह से कन्वर्ट करना है उसके रूल्स डिस्कस किए थे। एक बार फिर से उनका रिवीजन करते हुए एक्सरसाइज करेंगे आज, ठीक है। तो लेट्स बिगिन। सबसे पहले हम एक्टिविटी करेंगे। एक बार फिर से रीड करती हूँ मैं एक्टिविटी, तो सभी बच्चे ध्यान से सुनना। Read the paragraph below about Christmas festival and underline the plural words. इसमें कुछ प्लूरल वर्ड्स दिए हुए हैं, उनको आपको अंडरलाइन करना है। क्लियर? तो देखिए क्रिसमस, बेटा अभी मैसेज नहीं करिए, मैं आपके मैसेज नहीं पढ़ पाऊंगी। पहले हम आ, ये पैराग्राफ करेंगे डिस्कस, उसके बाद आप मैसेज करिएगा। जब मैं आपको मैसेज करने के लिए कहूँ तभी आप मैसेज करिएगा, ठीक है। Christmas is celebrated on twenty fifth December every year. It is birthday of Jesus Christ. People light candles. People light candles at the church. Churches and houses are decorated with lights and Christmas trees. बेटा मैसेज नहीं करो, आपके मैसेज करने से मुझे दिखाई नहीं देगा इसमें फिर, ठीक है। आप सभी बच्चे समझ रहे हैं ना इस बात को, फिर मुझे इसमें दिखाई नहीं देगा और आपको भी प्रॉब्लम होगी। Okay okay, I am Tania, thanks ma'am, I am Tripti, Vanshika ma'am. Okay बेटा, आप सभी मैसेज कर रहे हैं, मैं आपके मैसेज पढ़ पा रही हूँ। अच्छा, आप सभी को स्क्रीन पर ये पैराग्राफ दिख रहा है, दिख रहा है ना? तो सभी बच्चे पहले पैराग्राफ को एक बार रीड करिए, ठीक है। और पैराग्राफ रीड करने के बाद बेटा आपको क्या करना है, अंडरलाइन करने हैं इसमें जितने भी प्लूरल वर्ड्स हैं वो अंडरलाइन करने हैं, ठीक है बच्चों। तो आप खुद से मुझे बताइए कि कौन कौन से प्लूरल वर्ड हैं, ठीक है। आप सभी मैसेज करके मुझे बताइए कि कौन कौन से वर्ड इसमें प्लूरल हैं। मैसेज करिए, मैं आपके मैसेज देख पा रही हूँ। एक मिनट, आप सभी स्क्रीन पर पैराग्राफ दिखाई दे रहा है आपको, आप इसमें बताइए सारे प्लूरल वर्ड्स, आप जल्दी जल्दी मैसेज करिए कौन कौन से वर्ड्स प्लूरल है।
दिखेगा, रुक जा, इधर से। सभी बच्चे मैसेज करो बेटा, आपके मैसेज मैं पढ़ पा रही हूँ। Yes, candles, bells, yes, message करते रहिए। Yes, gifts, stars, bells, very good. और बताइए और कौन कौन से हैं इसमें? Yes, yes, houses, gifts, bells, very good. Yes, people, yes, people also plural word. Man, M E N, man, yes. और बताइए। यस, यस मैम, इस पैराग्राफ में क्लिंक कौन सी है? Churches, yes, yes, churches, candles, trees, children, yes, very good, very good, very good. All words are plural, ठीक है। अब मैं यहाँ पर अंडरलाइन करती हूँ सारे वर्ड्स, आप सभी एक बार मैच कर लीजिए आपने कौन कौन से वर्ड्स प्लूरल बताए हैं। तो देखिए, people, candles, churches, houses, lights, trees, stars, bells, ribbons, man, women, children. Okay, and next candles, gifts. Okay, all are plural words. बेटा अब आप मैसेज नहीं करिए, प्लीज मैसेज नहीं करिए, ठीक है। ऑल आर प्लूरल वर्ड्स, यहाँ से आप देख लीजिए ये सभी प्लूरल वर्ड्स हैं। ओके, इसके बाद चलो नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर कुछ वर्ड्स ऐसे दिए हुए हैं जिनके कि सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म एक जैसी होती है। कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं बेटा जिनका कि सिंगुलर फॉर्म और प्लूरल फॉर्म सेम ही होता है, ठीक है। तो आप मुझे ऐसे वर्ड्स बताएँ कौन कौन से वर्ड्स होते हैं जो कि सिंगुलर और प्लूरल दोनों फॉर्म में एक जैसे होते हैं। तो ऐसे देखिए, जैसे होता है शीप, ठीक है, शीप मीन्स होती है भेड़, और इसके अलावा डियर, डियर मीन्स होता है हिरन, और फिश।
चाहे पॉन्ड में एक हो या एक से ज्यादा हो, तो उसके लिए हम कौन सी वर्ब यूज करते हैं, ये क्या कहा जाता है, फिश के साथ में हम सिंगुलर वर्ब भी यूज कर सकते हैं और प्लूरल वर्ब भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो फिश वर्ड है ये सिंगुलर वर्ड भी होता है और ये प्लूरल वर्ड भी होता है। Very good, good. Some nouns exist in plural form only, लेकिन कुछ ऐसे नाउन्स होते हैं जो कि प्लूरल फॉर्म में ही होते हैं। अब वो कौन-कौन से नाउन होते हैं, तो बच्चों देखो वो केवल प्लूरल फॉर्म में ही होते हैं, जैसे कि मीजल्स। मीजल्स होती है बच्चों, एक बीमारी होती है, डिसीज होती है। मीजल्स मीन्स होता है खसरा, ठीक है, खसरे की बीमारी आप सभी ने सुना होगा मीजल्स बीमारी के बारे में। Next is scissors. Scissor, scissors means होती है बच्चों कैंची, है ना। सीजर्स, जीन्स, ये प्लूरल में ही यूज होते हैं, चाहे एक जीन्स हो या एक से ज्यादा हो। उसकी स्पेलिंग हम क्या लिखते हैं, जीन्स ही लिखते हैं, J, J E A N S, jeans. इसी तरह से सब्जेक्ट है, जैसे कि मैथमेटिक्स है, फिजिक्स है, तो इसके लास्ट में एस आता है, ठीक है, एस आता है, तो ये, ये जो वर्ड होते हैं ये किसमें यूज होते हैं, ये प्लूरल फॉर्म में यूज किए जाते हैं। इसी तरह से नेक्स्ट वर्ड है politics. Politics, P O L I T I C S, politics word है, ये भी प्लूरल फॉर्म में ही होता है, ठीक है बच्चों, वेरी गुड। चलो अब हम यहाँ पर एक बार, हमने उस दिन रूल्स डिस्कस किए थे, एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। बेटा अब आपको देखो स्क्रीन क्लियर दिखाई, आप सभी मैसेज नहीं करिए, प्लीज स्टॉप मैसेज। जोया खान बेटा अभी आप सभी बच्चे मैसेज नहीं करो, ठीक है, पहले हम एक बार रूल्स डिस्कस कर लेते हैं, after then I read your message. अब यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, ठीक है, उसके साथ रूल्स भी दिए हुए हैं। तो देखिए यहाँ पर जैसे कि मास्क, मास्क वर्ड है, जितने भी काउंटेबल नाउन होते हैं बेटा उनमें से मैक्सिमम काउंटेबल नाउन के साथ में हम एस ऐड कर देते हैं, ठीक है। जैसे देखिए मास्क, बॉय, अब इसी तरह से पेन, पेन का प्लूरल क्या बनता है, पेन्स, ठीक है, पेन्स बन जाता है। जैसे टेबल है तो टेबल का प्लूरल क्या बन जाएगा, टेबल्स, टेबल्स बन जाएगा, ठीक है। चेयर्स, ठीक है। तो ये सभी क्या है, ये सभी काउंटेबल नाउन है। तो इनके बाद में, इनके लास्ट में हम क्या ऐड कर देते हैं, एस ऐड कर देते हैं, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट रूल इसमें पढ़ते हैं हम, कुछ ऐसे words, words ending in S, S H, C H and X, कुछ ऐसे वर्ड जिनके कि लास्ट में एस आता है, एस एच आता है, सी एच आता है या एक्स आता है। अगर इनमें से कोई से भी लेटर्स आते हैं तो उनके लास्ट में हम क्या ऐड कर देते हैं, ई एस ऐड कर देते हैं। उनका प्लूरल फॉर्म हम कैसे बनाते हैं, ई एस ऐड करके, ठीक है। तो यहाँ पर आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, बुश, बुश का हो जाएगा बुशेज, ठीक है। बस, बस का हो जाएगा buses, watch, watches, fox, foxes. बच्चों आपको समझ आ रहे हैं ये सभी वर्ड?
Ashiya, Dinanath, Archana, Hina, Saifi, I am Iqra. Okay बेटा, मैं आपके मैसेज बाद में रीड करूंगी, आप सभी बच्चे पहले रूल्स समझ लीजिए, ठीक है। जब आपको रूल्स क्लियर हो जाएंगे आपको एक्सरसाइज करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सभी बच्चे ध्यान से रूल्स पढ़िए, मैसेज नहीं करिए आप सभी। वर्ड्स एंडिंग इन वाई, कुछ ऐसे वर्ड्स जिनके लास्ट में वाई आता है, which have a consonant before Y, और वाई से पहले कॉन्सोनेंट आता है, ठीक है, तो उसमें हम क्या ऐड कर देते हैं, आई ई एस ऐड कर देते हैं। प्लूरल बनाने के लिए क्या ऐड किया जाता है, आई ई एस ऐड किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए सिटी वर्ड है, सिटी, तो सिटी का प्लूरल क्या हो जाएगा, cities, C I T I E S. इसमें हमने प्लूरल बनाने के लिए क्या ऐड कर दिया, आई ई एस ऐड किया है। इसी तरह से नेक्स्ट वर्ड है लेडी। लेडी का प्लूरल फॉर्म हम किस तरह से बनाएंगे, लेडीज, ठीक है। इसमें वाई को रिमूव कर देते हैं और वाई की जगह पर क्या ऐड कर देते हैं, आई ई एस ऐड कर देते हैं। अशोक बघेल, इनका मैसेज है कि मैडम हमें दिख नहीं रहा है। बेटा प्लीज आप सभी मैसेज नहीं करिए, कोई बच्चा मैसेज नहीं करेगा अभी, पहले आप सभी रूल समझ लीजिए उसके बाद मैसेज करिएगा। अब देखिए यहाँ कुछ वर्ड्स ऐसे दिए होते हैं जिनके लास्ट में वाई है, ठीक है। वाई से पहले अगर कॉन्सोनेंट है, कॉन्सोनेंट आप सभी जानते हैं, कॉन्सोनेंट कौन से वर्ड होते हैं, वॉवेल्स कौन कौन से होते हैं आप मुझे बताएंगे, अभी नहीं, अभी मैसेज नहीं करिए। वॉवेल्स होते हैं ए ई आई ओ यू, ये वॉवेल्स होते हैं। और वॉवेल्स के जितने भी लेटर्स होते हैं ए टू जेड में, वो सभी कौन से होते हैं, कॉन्सोनेंट्स होते हैं, ठीक है। तो वाई से पहले अगर कोई कॉन्सोनेंट आता है तो उसका प्लूरल फॉर्म हम कैसे बनाते हैं, आई ई एस ऐड करके, ठीक है। और यदि वाई से पहले कोई भी कॉन्सोनेंट आता है, कॉन्सोनेंट आता है तो हम वाई के साथ क्या ऐड कर देते हैं, एस ऐड कर देते हैं, ठीक है। For example monkey, monkey word यहाँ दिया गया है, तो देखिए मंकी वर्ड है तो इसका हम प्लूरल कैसे बनाएंगे, M O N K E Y S, ठीक है। इसमें केवल हम एस ऐड करेंगे। फिजा, हिना, रितु, बेटा मैं आपके मैसेज बाद में पढ़ूंगी, प्लीज अभी मैसेज नहीं करिएगा, ठीक है। पहले आप रूल समझ लीजिए, ये आपके एग्जाम में आते हैं, एरर फाइंडिंग में आता है ये, तो आपको अगर रूल्स पता होंगे तभी आप एरर फाइंड कर पाएंगे, अदरवाइज नहीं कर पाएंगे। तो ध्यान से सुनिए। मंकी, मंकी का प्लूरल कैसे बनेगा, मंकीज। इसके लास्ट में हम क्या ऐड कर देंगे, एस ऐड करेंगे, ठीक है।
इसके लास्ट में हम एस ऐड कर देंगे। और वाई से पहले अगर कोई कॉन्सोनेंट दिया होता है तो लास्ट में हम आई ई एस ऐड कर देते हैं। अब नेक्स्ट रूल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है words ending in O. Words जिनके लास्ट में ओ आता है तो हम उसे प्लूरल बनाने के लिए उसमें ई एस ऐड कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल पोटैटो, पोटैटो का प्लूरल वर्ड होगा पोटैटोज। टमाटो, टमाटो का प्लूरल वर्ड होगा टमाटोज। नमस्ते बेटा फिजा, मैसेज नहीं करो अभी, आपको रीडिंग करने में प्रॉब्लम हो रही होगी, स्क्रीन नहीं दिखाई देगी फिर। नेक्स्ट रूल पर चलते हैं बच्चों। Some words follow no rule. कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनके की कोई भी रूल्स नहीं होते हैं, ठीक है, उनको एज इट इज हमें लर्न करना पड़ता है। जैसे चाइल्ड, चाइल्ड वर्ड है, चाइल्ड सिंगुलर वर्ड है, इसका प्लूरल वर्ड क्या होगा? चिल्ड्रन, ठीक है, इसके लिए कोई भी रूल नहीं है। जैसे मैन, मैन का प्लूरल वर्ड होता है M E N man, okay, singular होता है एम ए एन और प्लूरल वर्ड होता है एम ई एन। तो इस ऐसे कुछ वर्ड्स होते हैं इनके कोई भी रूल नहीं होते हैं, ये हमें लर्न करने होते हैं। Some words have some singular and plural form. कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनकी की सिंगुलर और प्लूरल दोनों फॉर्म होती हैं, ठीक है, दोनों में ये सेम ही रहते हैं। जैसे अभी हमने पहले बताया था शीप, डियर, तो शीप का प्लूरल वर्ड भी शीप ही होता है, डियर का प्लूरल वर्ड डियर होता है, ठीक है। ऐसे ही फिश होता है, फिश का फिश ही रहता है, सिंगुलर भी और प्लूरल वर्ड भी। Some words appear only in plural form, और कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जो केवल प्लूरल फॉर्म में ही दिखाई देते हैं, जैसे कि न्यूज। न्यूज बेटा, न्यूज में आप देखिए न्यूज की स्पेलिंग क्या होती है, एन ई डब्ल्यू एस, तो क्या आप इसमें से एस को रिमूव कर सकते हैं? नहीं कर सकते, ठीक है। तो जो न्यूज वर्ड है ये सिंगुलर फॉर्म में भी न्यूज ही रहता है और प्लूरल फॉर्म में भी न्यूज ही होता है, ठीक है। इसी तरह से मैथमेटिक्स है, फिजिक्स है, तो ये जो वर्ड्स हैं ये प्लूरल फॉर्म में ही होते हैं, चाहे इन्हें सिंगुलर वर्ड में यूज किया जाए या प्लूरल फॉर्म में यूज किया जाए। ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे, इसलिए बहुत स्पीडली रूल्स पढ़े हैं हमने। अभी हम एक्सरसाइज करेंगे। तो देखिए we use is, has, was, does, ये वर्ड्स हम, ये सभी वर्ब हैं, ठीक है। का यूज हम किस, किस नाउन के साथ करते हैं? सिंगुलर नाउन के साथ, ठीक है। जैसे यहाँ पर इज दिया है तो, अ, the girl, the girl is smiling, ठीक है, the girl is smiling, okay. यहाँ जो वर्ड है, जो इज है, ये वर्ब हमने किसके अकॉर्डिंग यूज किया? सिंगुलर नाउन के अकॉर्डिंग। यहाँ हमारा नाउन सिंगुलर है, द गर्ल, लड़की एक है, ठीक है, सिंगुलर नाउन है, तो यहाँ पर हम वर्ब कौन सी यूज करेंगे? सिंगुलर वर्ब यूज करेंगे, इज का यूज करेंगे, ठीक है। इसी तरह से इज, वॉज, हैज और डज, ये सभी सिंगुलर वर्ब होती हैं, इनका यूज सिंगुलर नाउन के साथ किया जाता है। Next is are, have, were, do.
All these are plural verb. ये सभी प्लूरल वर्ब होती हैं, इनका यूज किसके साथ किया जाता है? प्लूरल नाउन के साथ किया जाता है। जैसे यहाँ पर आर है, तो देखिए अगर हम ये कहें बॉय, तो बॉय के साथ हम कौन सी वर्ब यूज करेंगे? बॉय is, ठीक है। और क्यों? क्योंकि ये सिंगुलर नाउन है। अगर हम यहाँ पर वर्ड लिखते हैं बॉयज, ठीक है, बॉयज, तो बॉयज के साथ हम कौन सी वर्ब यूज करेंगे? प्लूरल वर्ब यूज करेंगे, बॉयज आर प्लेइंग, ठीक है, प्लेइंग। तो यहाँ पर देखिए जो हमने आर वर्ब का यूज किया वो किसके अकॉर्डिंग किया? नाउन के अकॉर्डिंग, और नाउन हमारा प्लूरल है। ठीक है बच्चों, आप सभी को समझ आ गए होंगे। जिन बच्चों ने पहले क्लास ज्वाइन की थी उनको पहले ये एक्सरसाइज, हम ये रूल्स सभी डिस्कस किए थे। अब देखिए, read the following sentences, there is one mistake in it. यहाँ पर एक सेंटेंस दिया है, ये सेंटेंस है, आप सभी इसे पढ़िए। इसमें एक मिस्टेक है, ट्राई टू फाइंड। आपको क्या करना है, उस मिस्टेक को फाइंड करना है कि वो क्या मिस्टेक है। Mukesh likes to eat an ice creams. बच्चों ये वर्ड है, Mukesh likes to eat an ice cream. अब यहाँ देखिए मुकेश, मुकेश सिंगुलर नाउन है, सिंगुलर नाउन के साथ सिंगुलर वर्ब यूज हुई है, लाइक के साथ एस या ई एस ऐड हुआ है। ठीक है, मुकेश लाइक्स, तो ये दोनों वर्ड तो करेक्ट हैं। Likes to eat an ice creams, अब यहाँ पर जो आइसक्रीम है इसमें एस ऐड हुआ है, तो ये इसमें मिस्टेक है। ठीक है बच्चों, आपके एग्जाम में इसी तरह से एरर फाइंडिंग आता है, आपको एरर फाइंड करना होता है। जब आपको रूल्स पता होंगे तभी आप कर पाएँगे, इसलिए सभी रूल्स ध्यान से सुनिए। द सेंटेंस शुड बी, ये सेंटेंस किस तरह से होना चाहिए था? Mukesh likes to eat an ice cream, Mukesh likes to eat an ice cream. Mukesh को आई-, एक आइसक्रीम खाना पसंद है, या मुकेश एक आइसक्रीम खाना पसंद करता है। ठीक है, तो इसमें हमें एरर कहाँ मिली थी बच्चों? आइसक्रीम वर्ड में। ठीक है, तो यहाँ पर एरर फाइंड किया हमने, तो यहाँ पर जो था इसमें से एस को कट कर दिया हमने और यहाँ पर आइसक्रीम वर्ड को लिखा है। Clear? We know that with A and N, कौन से लेटर हैं? ए एंड एन, ये किसके साथ, ये कौन से होते हैं? इनके साथ हम सिंगुलर नाउन का यूज करते हैं। Good morning ma'am, myself Shweta. Okay, I am Rishu. Okay बेटा, सभी बच्चे रूल्स ध्यान से सुनिए, ठीक है। अब जो हमने अभी रूल्स डिस्कस किए हैं, इन्हीं रूल्स के बेस पर यहाँ पर एक्टिविटी, अ, एक्सरसाइज दी हुई है, तो आपको एक्सरसाइज को ध्यान से पढ़ना है और फिर उसमें से मिस्टेक्स बतानी है, ठीक है। तो देखिए, now let's see If you can do it on your own. Each of the following sentences has a mistake. हर एक सेंटेंस में एक मिस्टेक है। आपको स्क्रीन पे कुछ सेंटेंस दिखाई देंगे और हर एक सेंटेंस में एक मिस्टेक है। Find it and rewrite the sentences in the correct form. आपको उस मिस्टेक को फाइंड करना है और उसे करेक्ट फॉर्म में लिखना है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर देखिए first sentence is the almirahs is of golden colour. The almirahs is of golden colour. तो यहाँ पर बताइए कि क्या मिस्टेक है। अब आप मैसेज करिए, जल्दी से मैसेज करिए और बताइए कि फर्स्ट सेंटेंस में क्या मिस्टेक है। आपको एरर फाइंड करना है। Yes, I am waiting for your message. Yes, message करिए बच्चों। एलमिरा, वेरी गुड। सागर कुमार, ये किसने मैसेज किया है बेटा? आ, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है, इसमें मिस्टेक है एलमिराज वर्ड में। ठीक है, the almirahs is of golden colour. ठीक है, तो यहाँ पर देखिए एलमिराज जो वर्ड है इसमें मिस्टेक है। क्यों है? क्योंकि यहाँ पर एक एलमिरा की बात हो रही है। ठीक है, अगर हम यहाँ पर द एलमिराज लिखेंगे तो यहाँ पर आएगा। ठीक है, और अभी हम सिंगुलर और प्लूरल नंबर पढ़ रहे हैं, नाउन चैप्टर पढ़ रहे हैं, तो नाउन में हमें नाउन में ही मिस्टेक फाइंड करनी है। ओके, तो आप यहाँ पर देखिए जो सेंटेंस है इसमें एलमिराज जो वर्ड है ये मिस्टेक है, तो आपको इसमें करेक्शन करना है द एलमिरा। आप ये सेंटेंस फिर से रिराइट करेंगे बेटा। आप सभी कॉपी और पेन लेकर बैठिए और ये सेंटेंस अपनी नोटबुक में नोट करते जाइए। ठीक है, तो आप ये सेंटेंस किस तरह से लिखेंगे, मैं एक, एक सेंटेंस नोट करूंगी, बाकी सभी सेंटेंस में मिस्टेक्स बताऊंगी आपको। ठीक है, अब देखिए the almirah, the almirah is of golden, golden colour. ठीक है, तो इस तरह से आपको सेंटेंस रीराइट करना है, मीन्स दोबारा से लिखना है। मैम एक बार फिर से सिंगुलर प्लूरल बता दीजिए। ठीक है, जो अभी एक्सरसाइज चल रही है हम इसमें बताते जाएंगे। ठीक है, तो एलमिरा मैं आपको एक्सरसाइज के साथ साथ मैं रूल्स भी बताती जाऊंगी फिर से। तो यहाँ पर बच्चों जो वर्ड है एलमिराज जो वर्ड है, एलमिरा क्या है? काउंटेबल नाउन है, हम काउंट कर सकते हैं, कितनी भी अलमारियां हों रूम में हम उसे काउंट कर सकते हैं। तो most of the countable noun are convert in plural by adding S. अधिकांशतर जो काउंटेबल नाउन होते हैं हम उन्हें एस ऐड करके उन्हें प्लूरल में चेंज कर देते हैं। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर फर्स्ट सेंटेंस में हमने क्या किया, the almirah is of golden colour. Second sentence read करो, buffalo are grazing in the field. ठीक है, buffalo are grazing in the field. तो यहाँ पर आपको क्या करना है बताइए, आप मैसेज करिए जरा। बफेलो का आप यहाँ पर ये जो बफेलो वर्ड है ये नाउन है। ठीक है, हम नाउन चैप्टर पढ़ रहे हैं तो यहाँ हमें वर्ब में चेंज नहीं करना है, नाउन में चेंजेस करने हैं। तो यहाँ पर बताइए क्या होगा। ये देखिए, एक बार मैं आपको रूल्स की तरफ फिर से ले चल रही हूँ, कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि रूल्स बता दीजिए। तो यहाँ पर देखिए, जिन वर्ड्स के लास्ट में ओ आता है, ओ आता है उसमें हम क्या ऐड कर देते हैं, ई एस ऐड कर देते हैं। ठीक है, ई एस ऐड करते हैं। Very good, Zoya Khan message कर रही हैं बफेलो सिंगुल बफेलोज। ठीक है, लोकेश गोयल मैसेज कर रहे हैं बफेलोज वर्ड होगा। ओके, तो यहाँ पे जो बफेलो वर्ड है इसका प्लूरल क्या हो जाएगा, बफेलोज। ठीक है बच्चों, बफेलोज हो जाएगा। यहाँ देखिए ई एस ऐड करना है आपको। ठीक है, जिन जैसे यहाँ पर पोटैटो वर्ड है, पोटैटो तो उसका पोटैटोज हो जाएगा। ठीक है, टमाटो वर्ड है तो टमाटोज हो जाएगा। इसी तरह से जो बफेलो वर्ड है तो उसका बफेलोज प्लूरल वर्ड हो जाएगा। ठीक है बच्चों, यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, buffaloes, B U double F A L O E S. ठीक है, buffaloes are grazing in the field. ये सेंटेंस आप खुद से कंप्लीट कर लीजिए। थर्ड सेंटेंस है Monica gives a mobile phones to her brother. Monica gives, अब यहाँ पर देखिए Monica gives a mobile phone. Monica कितने फोन देती है, एक मोबाइल फोन देती है। ठीक है, तो यहाँ पर अ मोबाइल फोन, यहाँ पर बताइए मिस्टेक किसमें है, मोबाइल फोन्स जो वर्ड है तो इसमें क्या आ जाएगा, एस कट जाएगी यहाँ से। ओके, तो इसका करेक्शन हो जाएगा mobile phone. Okay, mobile phone. I hope कि आप सभी साथ के साथ नोट करते जा रहे हो बेटा। सभी बच्चे अपने एक बार में नोट करते जाइए, जिससे कि आपको बाद में प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि जब पढ़ते हैं तो रूल्स हमें लर्न हो जाते हैं, बट थोड़ी देर बाद हम भूल जाते हैं। Drishti Sawaria, hello ma'am, hello बेटा। Zoya Khan, mobile phone, yes, mobile phones का करेक्शन हो जाएगा मोबाइल फोन। ओके, महक नेमीचंद, ओके बेटा, यस। नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं, the principal is meeting all his teacher. The principal is meeting all his teacher. तो फोर्थ सेंटेंस में बताइए क्या मिस्टेक है, फोर्थ सेंटेंस की मिस्टेक फाइंड करिए। यस बताओ बेटा, फोर्थ सेंटेंस में क्या मिस्टेक है, एरर फाइंड करो। Anil, Prachi, okay ma'am, I am Drishti, yes, hello ma'am, I am Prachi. Zoya Khan is saying teachers, yes very good बेटा। फोर्थ सेंटेंस में जो मिस्टेक है वो कहाँ पर है, टीचर वर्ड में है। तो यहाँ पर हमें क्या ऐड करना है, यहाँ पर एस ऐड करना है, ठीक है। क्यों, क्यों ऐड करना है, because the principal is meeting all his teachers. यहाँ पर जो प्रिंसिपल हैं वो अपने सभी टीचर्स के साथ मिल रहे हैं, किसके साथ कर रहे हैं, सभी टीचर्स के साथ कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो टीचर वर्ड है ये प्लूरल फॉर्म में आएगा। तो किस तरह से आप जब इस सेंटेंस को रीराइट करेंगे तो पूरा सेंटेंस एज इट इज लिखेंगे और लास्ट में टीचर्स लिखेंगे, ठीक है, टीचर्स। ओके, सेंटेंस आप एज इट इज लिखेंगे और लास्ट में आप टीचर्स लिखेंगे, टीचर में हम एस ऐड कर देंगे। नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। अशोक भंगेले सिंह मैम हमें मैसेज की वजह से नहीं दिखाई दे रहा है। अच्छा ठीक है, अभी मैसेज नहीं करिए आप। यस यस, मैसेज नहीं करिए बेटा, जब मैं आपको बोलती हूँ तभी आप मैसेज करिएगा, ठीक है। Fifth sentence is mathematic is an interesting subject. तो बच्चों मैथमेटिक जो वर्ड है इसमें हमें एस ऐड करनी है। हमने पढ़ा था कि कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जो सिंगुलर फॉर्म में और प्लूरल फॉर्म दोनों में सेम ही होते हैं, ठीक है। जैसे कि न्यूज़ है, फिजिक्स है, मैथमेटिक्स है, तो यहाँ पर मैथमेटिक्स आ जाएगा। मैथमेटिक्स सी के बाद हम इसमें एस ऐड कर देंगे, ओके। तो देखिए इसका करेक्शन हो जाएगा मैथ, मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर आप मैथमेटिक जो वर्ड है इसे करेक्ट करेंगे, इसमें मिस्टेक है, इसे एरर फाइंड करके आप इसका करेक्शन कर देंगे मैथमेटिक्स।
Wasim Pathan, I am new ma'am, कितने बजे से आपके लेक्चर रहता है मैम, टाइम बताओ ना। बेटा सैटरडे एंड संडे रहता है 4 P M, Saturday and Sunday, ठीक है। बाकी डेज पॉसिबल नहीं है क्योंकि मेरे को स्कूल भी अटेंड करना होता है, तो बस सैटरडे एंड संडे आपकी लाइव क्लास होती है और बाकी डेज में, अ, जो आपकी, अ, डिपार्टमेंट से वर्कशीट आती है वो वर्कशीट के वीडियो सेंड करती हूँ। नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। अब सभी बच्चे मैसेज नहीं करिए बेटा, रुकिए। Sixth sentence is child are playing in the park. तो चाइल्ड का करेक्ट, ये इसमें हमें एरर फाइंड करना है। हमने पढ़ा था कि कुछ वर्ड जिनको कि हमें लर्न करना होता है, जिनके कोई भी रूल्स नहीं होते हैं, जैसे चाइल्ड है, चाइल्ड का प्लूरल क्या बन जाएगा, चिल्ड्रन, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए चाइल्ड, अब यहाँ पर हम चैप्टर कौन सा पढ़ रहे हैं, नंबर, है ना, नंबर। तो हमें इसमें एरर फाइंड किसमें करना है, नाउन में करना है। और यहाँ पर वर्ब है, प्लूरल वर्ब है, तो प्लूरल वर्ब जब यहाँ यूज हुई है तो चाइल्ड का हम प्लूरल फॉर्म लिखेंगे चिल्ड्रन, ठीक है, चिल्ड्रन, चिल्ड्रन वर्ड हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है बच्चों। अब नेक्स्ट चलते हैं बेटा, अभी मैसेज नहीं करिएगा, मैं नेक्स्ट टाइम से इस तरह से करूँगी कि आपके मैसेज, अ, स्टॉप कर दिया करूँगी, ठीक है। तो फिर आपको पता जाएगा कि अभी मैसेज नहीं करने हैं। अब नेक्स्ट देखिए, seventh sentence is my house is of red colour, my houses is of red colour. तो यहाँ पर सेंटेंस है माई हाउसेज, मेरे घर। अब यहाँ पर देखिए is use हुआ है, सिंगुलर वर्ब यूज हुई है, तो हमें नाउन कैसा यूज करना है, सिंगुलर ही यूज करना है, ठीक है। तो इसमें हमें एरर फाइंड करना है। एरर बताइए किसमें है, हाउसेज वर्ड में है। क्लियर, हाउसेज, यस। तो आप इसका जब करेक्शन करेंगे तो क्या लिखेंगे, my house, ठीक है, माई हाउस, माई हाउस। उसके बाद सेंटेंस एज it is आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, eighth, the house is full of mouse, the house is full of mouse. घर चूहों से भरा हुआ है। तो घर में क्या भरे हुए हैं, चूहे भरे हुए हैं। अब देखिए माउस जो वर्ड है, कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनका कि हमें प्लूरल फॉर्म लर्न करना होता है, है ना, वो एज it is नहीं आते हैं, सॉरी वो उनके कोई भी रूल्स नहीं होते हैं। तो यहाँ जो माउस वर्ड है इसका जो प्लूरल फॉर्म होगा वो क्या होगा, माउस का प्लूरल फॉर्म बताइए बच्चों।
Yes, I am waiting for your answer. Eighth sentence का एरर फाइंड करके करेक्ट सेंटेंस बताइए। माउस का प्लूरल फॉर्म देखिए, माउस का हो जाएगा mice, M I C E, mice means बहुत सारे चूहे, एम आई सी ई। ठीक है, बाकी सेंटेंस आप एज इट इज लिखेंगे। The house is full of mice. Is it clear? Mice, yes. अब नेक्स्ट नाइन्थ सेंटेंस पढ़ते हैं। There are many bus on the road. Road पर बहुत सारी बस हैं। बेटा कुछ बच्चे अपना नाम बार बार लिख रहे हैं, प्लीज़ अभी नहीं लिखिए, हम जब आपकी, अ, जो वर्कशीट है वो डिस्कस हो जाएगी, सारे रूल्स जब क्लियर हो जाएँगे आपको, उसके बाद मैं आपके मैसेज रीड करूँगी। ठीक है, आपके सारे डाउट्स क्लियर किए जाएँगे। Ninth sentence is there are many bus on the road. Ninth sentence में एरर फाइंड करिए। देयर आर मैनी बस, तो बच्चों इसका क्या हो जाएगा, बस जो वर्ड है इसके लिए हो जाएगा बी यू एस, बस का प्लूरल बताओ, ई एस, ठीक है, buses. There are many buses, बाकी सेंटेंस एज इट इज रहेगा। Okay, there are many buses on the road. Last sentence is last night five fairy came in my dream. Tenth and last sentence इस एक्सरसाइज का लास्ट है बच्चों, फिर नेक्स्ट एक्सरसाइज स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, yes, tenth sentence last night five fairy came in my dream. Tenth sentence का करेक्ट वर्ड बताइए, इसमें एरर फाइंड करिए। टेंथ सेंटेंस में बताओ। जब मैं आपको करेक्ट आंसर बता देती हूँ आप उसके बाद मैसेज नहीं करिए, उससे पहले करिए। जैसे मैं अभी आपके टेंथ नंबर का वेट कर रही हूँ। Yes, Zoya Khan, correct answer, very good. Five fairies, इसमें जो वर्ड है बेटा एरर फाइंड करनी है, तो मिस्टेक कहाँ पर है, फेरी वर्ड में है। ठीक है, लास्ट नाइट फाइव फेरीज, तो इसका जब हम सेंटेंस लिखेंगे तो एज इट इज लिखेंगे लास्ट नाइट फाइव, और जो फेरी वर्ड है उसका करेक्शन करेंगे fairies, F A I R I E S. ठीक है, हमने अभी रूल डिस्कस किया था एक कि वाई और वाई से अगर कोई कॉन्सोनेंट आता है तो वाई को रिमूव करके उसकी जगह क्या यूज कर देते हैं, आई ई एस ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर F A R I E S, ठीक है, ये हमारा करेक्ट वर्ड होगा plural form. Last night five fairies came in my dream, yes fairies word होगा। क्लियर? वाई से पहले अगर कोई कॉन्सोनेंट आता है तो उसे प्लूरल फॉर्म में चेंज करने के लिए वाई को रिमूव करके आई ई एस ऐड करके उसे प्लूरल बना देते हैं। Is it clear? चलो दो मिनट आपके मैसेज पढ़ते हैं, उसके बाद फिर नेक्स्ट एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। ओके, फेरीज, मैथमेटिक्स होगा ना? यस, मैथमेटिक्स होगा, ठीक है। इसी तरह से फिजिक्स वर्ड होता है P H Y S I C S, उसमें भी एस वर्ड ऐड करना होता है, ठीक है, उसमें ऐड ही होता है एस। अगर आप उससे एस रिमूव कर देंगे तो वो मिस्टेक हो जाएगी। Now come to next exercise. बेटा इसमें नेक्स्ट एक्सरसाइज है, चलो अब डिस्कस करते हैं, ठीक है। जो भी नए बच्चे हैं जो कि पहले कभी क्लास नहीं अटेंड की है मेरी, वो जरा अपना मैसेज करो।